हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है SANJAY VERMA। आज की इस video में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, जब भी हम कोई भी नया मकान बनाते हैं, Hospital बनाते हैं, ऑफिस बनाते हैं, होटल बनाते हैं, तो उस समय जो लैंटर के अंदर जो bijali fitting ka jo saman lagaya jata hai uske बारे में, यानी कि दोस्तों जो भी लैंटर के अंदर हम bijali fitting ka saman use करते हैं तो कौन कौन सा सामान होता है और कौन से का क्या प्राइस होता है, तो इस तरह की कंप्लीट जानकारी आपको इस video में देने वाले हैं। यानी कि दोस्तों जो भी आपको लैंटर के अंदर bijali fitting ka saman use करना है तो आप उसकी लिस्ट भी बना सकते हैं। तो दोस्तों इस video को लास्ट तक जरूर देखना और हम आपको इस video के अंदर कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। चलो दोस्तों अब हम video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक नंबर के ऊपर हम लेते हैं एक इंची का पीवीसी पाइप। यह जो सामने आपको फोटो के अंदर जो पीवीसी पाइप दिखाई दे रहा है दोस्तों, यह एक इंची का होता है। और दोस्तों यह जो लैंटर के अंदर हम पाइप यूज करते हैं वह हेवी वेट के अंदर होता है, यानी कि दोस्तों जो बंडल का जो वेट होता है वह चौदह किलो या फिर सोलह किलो होना चाहिए। तो एक बंडल के अंदर पच्चीस पाइप आते हैं। ये जो पाइप होता है इसके अंदर से हम वायरिंग को निकालते हैं। लैंटर के अंदर चौदह किलो का जो बंडल होता है उससे कम वेट का पाइप लैंटर के अंदर यूज नहीं करना चाहिए। यदि आप हल्का पाइप लैंटर के अंदर यूज करेंगे तो जब लैंटर लगाया जाता है उस समय पाइप के ऊपर से जो लेबर होती है वह गुजरती है, यानी कि चलती फिरती है, तो पाइप टूटने का डर रहता है। अब हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। दोस्तों जो प्लास्टिक का जो रेट होता है उसके हिसाब से पीवीसी पाइप का जो रेट होता है वह होता है, परंतु दोस्तों फिर भी मैं आपको जो मार्केट के अंदर जो आज का रेट है वह बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप सोलह किलो का बेस्ट कंपनी का कोई बंडल लेते हैं पाइप का, तो दोस्तों उसका जो आज के दिन जो प्राइस है पच्चीस पीस का वह अट्ठाईस सौ रुपये है। यदि आप किसी नॉर्मल कंपनी के पाइप परचेज करते हैं तो उसका जो बंडल का जो रेट होगा लगभग चौबीस सौ या फिर पच्चीस सौ रुपये मिलेगा। वैसे दोस्तों जो पाइप का रेट होता है, जैसे ही प्लास्टिक का रेट बढ़ेगा तो पाइप का रेट भी बढ़ जाता है, जैसे ही प्लास्टिक का रेट कम होगा तो पाइप का जो रेट है वह भी कम हो जाता है। इससे आगे दो नंबर के ऊपर हम लेते हैं पाइप के अंदर लगने वाले बैंड। सामने आप फोटो के अंदर देख सकते हैं इस तरह के बैंड हम पाइप के अंदर लगाते हैं। यानी कि दोस्तों कहीं पर भी आपको पाइप गुलाई के अंदर घुमाना है, पाइप की फिटिंग को हमें मेन बोर्ड की तरफ निकालनी है, एक रूम से दूसरे रूम्स की तरफ निकालनी है, इसके अलावा हमें पॉइंट नीचे की तरफ देना है रूम्स के अंदर, तो वहाँ पर हमें बैंड की ज़रूरत रहती है। इसके हम प्राइस की बात करते हैं तो दोस्तों यह जो बैंड होता है लगभग दस रुपये से लेके पंद्रह रुपये के बीच में एक पीस का प्राइस रहता है। जो हम पाइप परचेज करते हैं सेम उसी क्वालिटी का यह बैंड होता है, उसी वेट के अंदर यह बैंड होते हैं। इससे अगला तीन नंबर के ऊपर हम लेते हैं फैन बॉक्स। फैन बॉक्स का लुक आप सामने देख सकते हैं। जो फैन बॉक्स होता है दोस्तों इसके अंदर हम एक तो फैन लगाते हैं, इसके अलावा हमें झूमर लाइट वगैरह लगानी हो तो भी हम इसके अंदर लगाते हैं। हमें रूम्स के अंदर, लॉबी के अंदर या फिर बड़ा हॉल के अंदर कितने फैन बॉक्स लगवाने हैं ये हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगवाते हैं।
अब हम बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में। तो दोस्तों आप कोई अच्छी क्वालिटी का, हेवी क्वालिटी का या फ़ैन बॉक्स परचेज करते हैं तो आपको लगभग यह साठ रुपये के आसपास मार्केट के अंदर आसानी से मिल जाएगा। यदि आप कोई नॉर्मल क्वालिटी का परचेज करते हैं तो आपको लगभग पचास से पचपन रुपये के बीच में मिल जाएगा। आप लोकल क्वालिटी का, लो क्वालिटी का यह फ़ैन बॉक्स परचेज करते हैं तो आपको यह चालीस रुपये के अंदर भी मार्केट के अंदर मिल जाएगा। परंतु मैं आपको पचास रुपये से लेकर साठ रुपये के बीच के अंदर जो फ़ैन बॉक्स आता है वही लगवाने के लिए रिकमेंड करूंगा, क्योंकि अच्छी क्वालिटी का फ़ैन बॉक्स होना ज़रूरी है। इसे आगे हम चार नंबर के ऊपर लेते हैं कंसील्ड बॉक्स और डीप बॉक्स। कंसील्ड बॉक्स और डीप बॉक्स दोनों ही हम लाइट के लिए यूज करते हैं। यदि आपको कंसील्ड लाइट लगानी है जो आज के समय में बहुत ज़्यादा चली हुई है तो दोस्तों आप उसके लिए कंसील्ड बॉक्स को लगाएं। सामने आप इसका लुक देख सकते हैं। यदि दोस्तों आपको कोई छोटी लाइट लगानी है तो उसके लिए आप डीप बॉक्स भी यूज कर सकते हैं, परंतु पुराने समय में डीप बॉक्स का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता था। आज के समय में कंसील्ड बॉक्स का ही सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। अब हम बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में। कंसील्ड जो बॉक्स है उसका जो प्राइस है वह तीस रुपये से लेकर चालीस रुपये के बीच में आपको मार्केट के अंदर मिलेगा। वही क्वालिटी के हिसाब से इसका रेट कम ज़्यादा होता है। जो डीप बॉक्स होता है उसका जो प्राइस है बीस रुपये से लेकर पच्चीस रुपये का आपको मार्केट के अंदर मिलेगा। पाँच नंबर के ऊपर हम लेते हैं रद्दी अखबार। दोस्तों यह जो अखबार होते हैं आपको मार्केट के अंदर यह पाँच रुपये या दस रुपये किलो के हिसाब से मिल जाएंगे। इनका उपयोग हम जो हमारे कंसील्ड बॉक्स, फैन बॉक्स होते हैं उनके अंदर जो स्पेस होता है उसको भरने के लिए इनका उपयोग किया जाता है, ताकि कंसील्ड बॉक्स और फैन बॉक्स के अंदर जो सीमेंट वगैरह होती है वह ना जा पाए और जो हमारे कंसील्ड बॉक्स है और जो पाइप है वह एकदम हमारे सेफ रह जाएं। इससे आगे छः नंबर के ऊपर हम लेते हैं जो bijali fitting की जो पाइप होती है उसको बांधने के लिए जो वायर यूज की जाती है वह जब सेटरिंग की जाती है उस समय जो सीरिया होता है उसको बांधने के लिए जो वायर यूज की जाती है लोहे की, वही वायर जो bijali fitting वाली जो पाइप होती है उसको बांधने के लिए यूज की जाती है। यह लोहे वाली जो वायर है आपको वहीं पर मिल जाएगी जहां पर bijali fitting हमें करनी होती है। ये सभी आइटम थे जब लैंटर लगता है उस समय bijali fitting के अंदर हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा एसी के पाइप भी यूज किए जाते हैं जो कि सवा इंची या फिर डेढ़ इंची का होता है, वह हर एक व्यक्ति यूज नहीं करता है। तो दोस्तों ये सभी आइटम आपने देख लिए। मार्केट के अंदर अप्रोक्स प्राइस क्या है आज का वह भी हमने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें।